Hello Friends, आप सभी का स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को जो जानकारी देने वाले हैं वो देने वाले हैं polytechnic form 2021 के बारे में। अगर आप जो है 2021 में polytechnic फॉर्म का इंतजार कर रहे हैं तो इस ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आप लोगों को polytechnic से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन जो है देने वाला हूं। तो आप लोग वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहें। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप पहली बार इस चैनल पर विजिट कर रहे हैं और polytechnic से रिलेटेड कोई भी अपडेट पाना चाहते हैं तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, ताकि इस चैनल के द्वारा जब भी इससे रिलेटेड कोई भी अपडेट दिया जाए तो उसका सीधा नोटिफिकेशन आप लोगों को प्राप्त हो सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
सो फ्रेंड्स
अगर आप polytechnic में एडमिशन करवाना चाहते हैं तो इसके लिए अगर आप फॉर्म अप्लाई करने वाले हैं तो सबसे पहले आप जो है इनके बारे में पूरी तरह से जान लीजिए। तो सबसे पहले जो आप लोगों को जो इस वेबसाइट पे आ जाना है, जो कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे बिहार हेल्प डॉट इन, आप लोग गूगल में सर्च करेंगे, फर्स्ट वाला लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप लोग इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। ये बिहार हेल्प का ऑफिशियल वेबसाइट है। इस वेबसाइट पे आने के बाद यहाँ पे आप लोगों को polytechnic से रिलेटेड सारी जानकारी जो है दे दी जाएगी। आप लोग नीचे आइएगा तो नीचे में आप लोगों को यहाँ पे बताया जाएगा कि आप लोगों का जो है यहाँ पे polytechnic के लिए आप लोगों का फॉर्म जो है कब आने वाला है, इसके लिए जो आप लोग किस तरह से अप्लाई कर सकते हैं, इसके कौन से कौन से कोर्स में जो आप लोगों को कितने कितने मार्क्स चाहिए, इसके लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, तो सा, सारी बातें जो आप लोगों को यहाँ पे बता दी जाएगी। तो आप लोग सबसे पहले आप लोग ये देख लीजिएगा, आप लोग जो फॉर्म ऑनलाइन करेंगे तो उसमें आप लोगों का डॉक्यूमेंट जो है यहाँ पे क्या लगेगा। तो सबसे पहले आप लोग देख सकते हैं कि स्कैनेड कॉपी आप लोगों का फोटोग्राफ और सिग्नेचर का यहाँ पे लगेगा। उसके बाद आप लोगों का जो यहाँ पे पेमेंट जो होगा वो क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड से होगा। उसके बाद जो है आप लोगों का सर्टिफिकेट जो है पासिंग मार्कशीट वो आप लोगों का लगेगा। यहाँ पे आप लोगों का आधार कार्ड लगेगा और यहाँ पे आप लोगों का जो है कास्ट सर्टिफिकेट मांगा जाएगा। तो जो भी जो है कास्ट में आप लोगों को छूट मिलेगी उसको कास्ट सर्टिफिकेट यहाँ पे देना होगा। तो आप लोग जो कुछ इस, इस तरह से अपना डॉक्यूमेंट्स तैयार कर लीजिए। और अगर आप जो है जो कोर्स के लिए अप्लाई करने वाले हैं वो भी यहाँ पे आप लोग देख लीजिए, क्योंकि पहले से आप लोग सारी बातें अगर जान लीजिएगा तो अप्लाई करने में आप लोगों को बहुत ही अच्छा रहेगा। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कि Bihar polytechnic एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, अगर आप जो है पीई कोर्स के लिए अप्लाई करते हैं तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि उम्मीदवार को न्यूनतम 35% अंकों के साथ दसवीं की कक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। इस कोर्स के लिए कोई आयु सीमा नहीं है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आ जाता है पीपीई कोर्स। आप लोग देख सकते हैं कि उम्मीदवार को विज्ञान और गणित में न्यूनतम 50% अंक के साथ दसवीं जो है उत्तीर्ण होने चाहिए और 1 जुलाई 2017 से पहले 19 वर्ष की आयु पूरी कर लेनी चाहिए। उसके बाद हम यहाँ पे जो है आ जाता है पीएमडी कोर्स। दसवीं या इससे समक्ष भौतिकी, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान और अंग्रेजी विषयों के साथ साथ उत्तीर्ण होना चाहिए। 15 वर्ष न्यूनतम आयु सीमा और अधिकतम आयु सीमा 30 वर्ष। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे पारामेडिकल का आ जाता है। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जो इसके लिए जो अंग्रेजी विषय के साथ साथ जो है यहाँ पे टेन प्लस टू समक्ष परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए और आयु सीमा जो है इकतीस दिसंबर 2021 तक 17 वर्ष न्यूनतम और 32 वर्ष अधिकतम होनी चाहिए।
तो यहाँ पे आप लोग जो है सारी विषय का जो है कितना कितना परसेंट अंक चाहिए और किस तरह से जो है आयु सीमा चाहिए आप लोग समझ गए होंगे। उसके बाद हम बात कर लेते हैं यहाँ पे कि आप लोगों का जो ऑनलाइन फॉर्म आने वाला है वो कब आने वाला है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे बताया जा रहा है कि start date for online apply first week June 2021। जैसा कि आप लोगों को पता है कि अभी जो है बिहार में या पूरे देश में जो है कोरोना वायरस महामारी चल रहा है और ऐसे में कोई भी एग्जाम जो है कंडक्ट नहीं हो पा रहा है। इसके लिए आप लोगों का हो सकता है कि मई के लास्ट वीक तक आप लोगों को जो आर्टिकल दे दिया जाए न्यूज़पेपर के माध्यम से और वेबसाइट के ऑफिशियल माध्यम से, और यहाँ पे आप लोगों का जो ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट होगा वो होगा जून के फर्स्ट वीक में। लास्ट डेट आप लोगों का जो ऑनलाइन फॉर्म जो है दिया जाएगा तो उसी के नोटिफिकेशन पे आप लोगों का जो है लास्ट डेट यहाँ पे बता दिया जाएगा। वैसे यहाँ पे लास्ट डेट जो है जून का लास्ट वीक बताया जा रहा है। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों का जो फी लगने वाला है कैटेगरी वाइज आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे आप लोगों को बताया जा रहा है application fee for Bihar polytechnic online form 2021। यहाँ पे आप लोगों को सारे कैटेगरी का आप लोग देख सकते हैं कि जनरल कैटेगरी का कितना लग रहा है और S C S T category का कितना लग रहा है। तो यहाँ पे आप लोग नीचे आएगा तो नीचे में आप लोगों को इसके लिए syllabus मिल जाएगा कि आखिर जो है कौन से सब्जेक्ट के लिए जो है क्या क्या कितने कितने मार्क्स का जो है क्या क्या पूछा जाता है। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जो है पी एंड पीपीई के लिए जो यहाँ पे मैथमेटिक्स का तीस क्वेश्चन, केमिस्ट्री का तीस क्वेश्चन और फिजिक्स का तीस क्वेश्चन यहाँ पे रहने वाला है। टोटल आप लोगों का जो यहाँ पे 450 मार्क का जो है यहाँ पे रहने वाला है। उसके बाद आप लोग यहाँ पे जो है देख सकते हैं कि जो भी कोर्स के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को इस वेबसाइट के माध्यम से हमेशा मिलती रहती है। तो आप लोग इस वेबसाइट पे आके जो है यहाँ पे पूरी डिटेल्स को देख सकते हैं, जहाँ से आप लोगों को जो है polytechnic के बारे में यहाँ पे जो है सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को मिल जाएगी। उसके बाद यहाँ पे आप लोग देख भी सकते हैं कि आईटीआई फॉर्म के लिए भी यहाँ पे जो है पूरी इन्फॉर्मेशन दी गई है। तो कुछ इस तरह से आप लोग जो है polytechnic फॉर्म आने से पहले आप लोग जो है पूरी तरह से इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं इस वेबसाइट पे आके। और साथ ही साथ जो है यहाँ पे आप लोगों का जो फॉर्म आने वाला है वो आने वाला है मई के लास्ट वीक में और आप लोगों का जून के फर्स्ट वीक में जो यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा अप्लाई ऑनलाइन करना। तो यहाँ पे आप लोगों को लिंक मिल जाएगा, नीचे आप लोग जो है नीचे से अप्लाई कर पाएंगे। और जैसे ही जो है polytechnic का फॉर्म जो है ऑनलाइन होने लगेगा तो मैं एक वीडियो बना के आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। अभी के लिए आप लोगों के लिए जो है इतना इन्फॉर्मेशन काफ़ी था, जिससे कि आप लोग समझ पाए होंगे कि कौन से कोर्स के लिए जो है क्या-क्या तैयारी करनी है और कितने मार्क्स जो है अप्लाई करने के लिए होने चाहिए। आशा करता हूं कि आप लोगों को जो है polytechnic से रिलेटेड बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के माध्यम से मिली होगी। तो अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और ऐसी अपडेट पाने के लिए आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं या इससे रिलेटेड आपके मन में जो भी सवाल हो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं।